Hi everyone, welcome again in KBC KESHAV BHANU CLASSES में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि REET की एग्ज़ाम डेट अभी डोटासरा जी ने क्या बताई है, 26 सितंबर। परंतु इसमें एक चीज़ है जो कि कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है बहुत बच्चों के माइंड में, वो ये है कि साहब COLLEGE LECTURER के एग्ज़ाम भी उस, उसी टाइम हैं, वो 22 सितंबर से स्टार्ट होके 4 अक्टूबर तक होते हैं। तो उन एग्ज़ाम मान लो कि कोई तो दो सब्जेक्ट इसके साथ, अ, स्ट्राइक करेंगे 26 तारीख को, 26 तारीख को REET होती है, इधर कोई ना कोई तो दो सब्जेक्ट्स हैं जिनके पेपर होने होंगे COLLEGE LECTURER के लिए। तो वो बच्चे अगर REET दे रहे होंगे या REET में ऐसा कोई बच्चा है जो COLLEGE LECTURER है, तो वो दोनों एग्ज़ाम एक जगह कैसे दे सकता है? क्या इतने सेंटर अवेलेबल हो सकते हैं? क्या दो दो एग्ज़ाम एक साथ हो सकते हैं? और साथ में एक चीज़ और है, एक एग्ज़ाम और है 26 तारीख को, वो है लीगल, है ना, विधि विचारक का, है ना, रत्नाकर, विधि, विधि रत्नाकर नाम से है, अ, जो भी है लॉ के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये पेपर है, तो वो भी 26 तारीख को है। तो तीन तीन एग्जाम एक दिन में हो सकते हैं क्या? तो ये चीज़ बहुत बच्चों के माइंड में कन्फ्यूजन है, क्या सर अब प्रॉब्लम हो जाएँगी, ऐसे कैसे होगा, एग्जाम कैसे होगा। तो देखो दो या तीन चीज़ें हो सकती है। पहली चीज़ क्या होती है, ये हो जाए कि उस दिन, उस दिन, उस दिन जो है आज 26 तारीख को आपका वो एग्ज़ाम ना हो, उसमें एक दिन का गैप दे दिया जाए। 22 से लेके 4 तक हैं आपके एग्ज़ाम COLLEGE LECTURER, तो 26 को एक गैप जनरेट कर दिया जाए। परंतु जनरली ऐसा नहीं होता है, जो डेट होती है उसमें लगातार एग्ज़ाम होते हैं, जनरली ऐसा ही होता है। तो एक ये सॉल्यूशन निकल सकता है। दूसरा सॉल्यूशन क्या निकल सकता है, दूसरा सॉल्यूशन ये निकले कि एक ही दिन में दोनों एग्ज़ाम होगी, तो कुछ बच्चों के साथ ये नाइंसाफ़ी होगी कि वो या तो वो एग्ज़ाम दे पाएँगे क्योंकि दोनों ही टाइम पे होते हैं, सुबह भी टाइमिंग रहती है 9 से और एक टाइमिंग दोपहर में रहती है 2 से, और वही टाइमिंग लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड के रहने के लिए रहने वाली है। या फिर सॉल्यूशन ये भी निकल सकता है कि हाँ, ये जब बातें संज्ञान में आएँगी कि हाँ ये आरपीएससी ने पहले से एग्ज़ाम डेट घोषित की हुई है, उस दिन हमें अवेलेबल हो गए या सेंटर नहीं हो गए, तो इस पे वार्तालाप की जा सकती है और थोड़े कुछ दिन पहले आगे पीछे किया जा सकता है एग्ज़ाम को, REET के एग्ज़ाम को, क्योंकि उसकी ऑफिशियली डेट नहीं आई है अभी तक। डोटासरा जी ने कहा है ऑफिशियल जो विज्ञप्ति आएँगी उसमें जो फाइनल डेट आने वाली है वो आपके लिए फाइनल होगी। तो थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकता है, उसमें आप देख लीजिएगा, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। परंतु इतना है कि सितंबर के आसपास, अक्टूबर के आसपास एग्जाम का एग्जाम हो जाएगा स्टार्टिंग में।
अब ये मत माइंड में लेके रहना कि साहब उस टाइम तो कोविड की थर्ड लहर आ जाएंगी, पेपर तो होना ही नहीं है, इसके साथ पेपर होगा क्या, आरपीएससी के एग्ज़ाम के साथ पेपर हो सकता है या नहीं हो सकता है। कुल मिला के अब आपके एग्ज़ाम होने की पूरी पूरी संभावनाएं नहीं है, ये पूरा पूरा डेफिनेट है कि आपका एग्ज़ाम सितंबर एंड या अक्टूबर स्टार्टिंग में हो जाएगा। तो चार पाँच दिन आगे पीछे हो जाता है, तो उसके लिए तो तैयार रहना होगा, आपको प्रिपरेशन करनी होगी। तो पूरा फोकस ये रखो कि यार प्रिपरेशन करना है। एग्ज़ाम डेट थोड़ी बहुत होगी, वो कुछ दिनों में आपकी विज्ञप्ति आ जाएंगी। 21 तारीख से आपके फॉर्म फिल होने वाले हैं, तो कुछ दिन पहले तो विज्ञप्ति देंगे, तब तक सारा मामला क्लियर हो जाएगा। तब तक अपने माइंड को ठंडा रख के अपनी प्रिपरेशन की एक लाइन बना लीजिए कि हाँ मुझे क्या-क्या बाकी है, किस तरह पढ़ना है, सब कुछ देख लीजिएगा, सब कुछ अपनी प्रिपरेशन में लग जाइएगा। ये कुछ मैटर हैं, वो विवाद हो सकता है, वो विवाद संज्ञान में आ चुका है क्योंकि आ, बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स में ये बात चल रही है, तो वो कहीं ना कहीं डोटासरा जी के पास भी पहुंच जाएंगी, तो वो कुछ ना कुछ बोर्ड या आरपीएससी कुछ ना कुछ सेट करके आपका एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। तो ये थी मेरी तरफ से जो चीज़ थी कि हाँ क्या 26 तारीख को एग्ज़ाम नहीं होगी, तो 26 तारीख को नहीं हो तो नहीं हो, पर तो 27 28 को हो जाए या 4 के बाद 5 को हो जाए, उसकी टेंशन नहीं लेनी है। आपको टेंशन लेनी है आपके मार्क्स की, उसके लिए आपको करनी होगी प्रिपरेशन। आई होप आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे और अच्छे से लग जाएंगे। क्लासेस आपकी चल रही है reet के लिए, लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड दोनों के लिए जाके ज़रूर देखिएगा। क्लास में बड़ा आनंद आता है आपको, पढ़िएगा और उसके लिए नोट्स और आपके अवेलेबल टेलीग्राम और पे अवेलेबल हो जाते हैं, वहाँ पे जुड़ जाएगा। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। आपको क्या लगता है कि और क्या चीज़ हो सकती है, आप भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।